Hello everyone, welcome to the exam time. तो भाइयों स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है उन बच्चों के लिए जो कि इस साल एमकॉम एंट्रेंस देने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं सेफेस्ट स्कोर के बारे में, कितना स्कोर हमें टारगेट करना चाहिए सो that हम एक एज पे रहे और हम कहीं ना कहीं सेफ फील करें और हमें इंडिया की जो टॉप नॉच यूनिवर्सिटीज हैं उसमें एडमिशन मिल जाए, लाइक बीएचयू, डीयू और भी अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज। इस वीडियो के अंदर हम लोग बेसिस पे बात करेंगे, लाइक कट ऑफ कितना रहा है उसके बेसिस पे हम लोग SAFE SCORE को डिजाइन करेंगे। क्या आने वाले टाइम में हमारा क्वेश्चन का पेपर, क्वेश्चन का लेवल कैसा हो सकता है, क्या कट ऑफ ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, इन सारे पॉइंट्स पे हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर मुझे पहली बार देख रहे हो, इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचाओ सो that उनको भी पता चल पाए इस चैनल पे CUET UG and PG से रिलेटेड कंटेंट्स अपलोड होते रहते हैं। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपने आज के इस छोटे से वीडियो को। तो देखो यार, हमारा जो टारगेट है, मतलब बेसिकली हमारा जो वीडियो का टॉपिक है वो है CUET PG 2025 M.Com course के लिए सेफेस्ट स्कोर क्या होने वाला है। तो सबसे पहले मैं तुम्हें बताना चाहूंगा कि पैटर्न हमारा कैसा है एग्जाम का। तो बेसिक सी चीजें तुम्हें पता होना चाहिए कि 75 क्वेश्चंस आते हैं और ये 75 क्वेश्चन टोटली हमारे कॉमर्स डोमेन से होते हैं। आ, पहले के टाइम में 2022 तक ये चीज देखने को हमें मिलता था कि 2022-23 तक कि टोटल 100 क्वेश्चंस बनते थे, सॉरी 100 क्वेश्चंस होते थे, जिसमें से 25 आपके पेपर वन होते थे, पार्ट वन जिसे जनरल पेपर जनरल पार्ट बोलते थे, और 75 हमारे डोमेन से होता था। लेकिन ये पिछले साल ही ये टोटली चेंज कर दिया गया और सिर्फ और सिर्फ अब 75 क्वेश्चंस आते हैं और हर एक क्वेश्चन चार मार्क्स कैरी करता है और इन टोटल हमारा जो पेपर हुआ करता है वो 300 मार्क्स का पेपर होता है। अगर एक सही कर रहे हो तो चार मार्क्स, गलत कर रहे हो तो माइनस वन तो कटना है ही, निगेटिव जाना है ही, चार को चार तो गए ही, लेकिन माइनस वन भी आपको यहाँ पे अपना देना पड़ेगा, एक मार्क्स और देना होगा। तो अब पैटर्न हमने समझ लिया, मतलब हमारा कहने का ये है कि 300 हमारे पास मार्क्स हैं, इस 300 में हमें कितना स्कोर करना है हमें ये जानना है। तो अगर मैं तुम्हें बीएचयू का कट ऑफ दिखाऊं, इस साल 2024 का कट ऑफ दिखा रहा हूं मैं तुम्हें, ये 2024 का कट ऑफ है। अनरिजर्व्ड में यहाँ पे 150 हाईएस्ट मार्क्स और 113 इतना लोएस्ट मार्क्स रहा। अब देखो एक चीज पहले मैं क्लियर कर दूं, यहाँ पे C1 और C2 दोनों ही कैटेगरीज हैं। ये देखो होता क्या है ना, C1 होता है नॉन बीएचयू और C2 होता है बीएचयू स्टूडेंट्स, मतलब जिन्होंने यूजी बीएचयू से करा है। सेम चीज डीयू में भी होता है, C1 and C2, उनको भी वहां पे प्रेफरेंस देखने को मिल जाता है। तो ये चीज है। और दूसरी चीज इसमें मैंने पेड सीट के कट ऑफ को भी कंसिडर किया है। हाँ, स्पॉट राउंड के कट ऑफ को यहाँ पे मैंने नहीं लिया है, ज्यादा डिफरेंस नहीं होता है, मुश्किल से एक आध मार्क्स का डिफरेंस होता है। आ, वैसे मान सकते हो इतना ही। इसमें लड़के और लड़कियां दोनों के कट ऑफ्स हैं, जैसा कि तुम्हें पता होगा बीएचयू में गर्ल्स कॉलेज भी है। तो जो अनरिजर्व्ड में 150 से 113 लोएस्ट मार्क्स।
लड़कों का नहीं हुआ 113 पे, लड़कों का I think DAV last 122 तक एडमिशन, 120 में एडमिशन लिया है, 120 तक मान सकते हो लड़कों का गया है। ये 113 में तुम्हें गर्ल्स का बता रहा हूँ। ईडब्ल्यूएस 128 से 102, ओबीसी कैटेगरी 131 से 102, एससी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग कर रहे हो तो 112 हाईएस्ट, 69 लोएस्ट, और एसटी कैटेगरी से 87 मार्क्स और 68 लोएस्ट। मतलब इतने तक एडमिशन हुआ, ये मैं तुम्हें एस्टिमेट बता रहा हूँ। कहोगे भैया बड़े कम मार्क्स पे एडमिशन हो रहा है यहाँ पे, हम तो चलो भी स्कोर कर ही लेंगे। लेकिन देखो होता ये है ना कि हम लोग बड़े कॉन्फिडेंस में preparation स्टार्ट करते हैं, लेकिन एग्जाम का माहौल थोड़ा सा डिफरेंट होता है। नेगेटिव मार्क्स यहाँ पे अच्छा खासा गेम कर जाती है हमारे साथ, क्वेश्चंस गलत होते हैं, हम कहीं ना कहीं नीचे गिर जाते हैं। तो ये चीज हमें ध्यान देते हुए चलना है। और अगर मैं बात करूं दिल्ली यूनिवर्सिटी के कट ऑफ की, तो तुम्हारे जानकारी के लिए बता दूं दिल्ली यूनिवर्सिटी का कट ऑफ भी इसी से मिलता जुलता है, बस तुम्हें थोड़ा सा मार्क्स इसमें बढ़ा लेना है। लाइक 150s की जगह 160s में एडमिशन हो रहा है, 160 से लेके 120s तक जनरल का एडमिशन होगा, 120s या 130, 125 तक। ईडब्ल्यूएस में आ, मान लो तुम इतने पे ले सकते हो कि जैसे 130s हो गया या 140s हो गया, मतलब ज्यादा ज्यादा नहीं, इस कट ऑफ जो ये कट ऑफ तुम देख पा रहे हो, इस कट ऑफ में तुम्हें 10 10 12 12 मार्क्स बढ़ा लेने हैं। क्योंकि होता ही है ना कि स्टूडेंट डीयू का काउंसलिंग बाद स्टार्ट हुआ, बीएचयू का पहले स्टार्ट हो गया, तो बच्चे वहां भी अप्लाई किए थे। अब जैसे ही उनको पता चला कि बीएचयू से उनका डीयू में एडमिशन हो गया, पहले डीयू में आ गए रिजल्ट उनके, तो वो यहाँ यहाँ सीट कैंसिल करवा दी। तो ये चीज तुम्हें देखना होगा, ज्यादा डिफरेंस नहीं होता है। तो हमने अब यहाँ पे कट ऑफ देख लिया। अब SAFE SCORE की अगर बात करें तो हमें टारगेट लेकर तो चलना है 200 प्लस मार्क्स का, मतलब 200 तो हमें टारगेट लेके चलना है। अब मैं तुम्हें जानकारी के लिए बताऊं, क्या हम जितना टारगेट करते हैं क्या एक्चुअल में हमें उतना मिल पाता है? The answer is no. बहुत रेयर सिचुएशन होता है कि आप जितना टारगेट कर रहे हो, आप जितना प्लान करके चल रहे हो, आप उतने पे पहुंच जाओ। हम प्लान कुछ और करते हैं, थोड़ा नीचे ही जनरली आते हैं, और बहुत वैसा रेयर सिचुएशन होता है कि आप उससे प्लस में चले जाओ। अगर हम 200 टारगेट कर रहे हैं तो हो सकता है हम 180s में अटक जाए, ठीक है, 190s में अटक जाए या 170s में अटक जाए। हमें टारगेट इतना ही करके चलना है। लेकिन बात अगर की जाए SAFE SCORE की, तो SAFE SCORE हमारा कहीं ना कहीं 180 टू 90 होना चाहिए, 190 होना चाहिए। क्यों? मैं तुम्हें बताता हूं, इस साल का पेपर थोड़ा सा टफ हुआ, that's why cut off जो कट ऑफ का जो लेवल था वो इतना गया, 150s, 160s, general category, unreserved category की मैं बात कर रहा हूं। क्या पता नेक्स्ट ईयर तुम्हारा कट ऑफ ऊपर चला जाए, क्वेश्चंस के पेपर काफी आसान पूछ ले तुमसे। वैसे अभी कभी पेपर बहुत आसान है, हलवा है, लेकिन कुछ बच्चे को मेजोरिटी को टफ लग गए तो मान लेते हैं, लेकिन उतना भी टफ नहीं था पेपर। तो कट ऑफ का बनना डिपेंड करता है कि आपके कट ऑफ का ऊपर जाना डिपेंड करता है कि पेपर के लेवल कैसे हैं, ठीक है, पेपर का लेवल कैसा है इस पे डिपेंड करता है। पेपर का लेवल अगर कम है तो कट ऑफ ऊपर जाएंगे।
तो हमारा जो क्वेश्चन मेन अल्टीमेट क्वेश्चन था कि हमें कितने मार्क्स को टारगेट लेकर चलना चाहिए, तो द आंसर इज 180 से 190 हमारा सेफेस्ट स्कोर होता है, ठीक है, इतना लेंगे। और लेकिन हमारा जो टारगेट होना चाहिए वो 200 प्लस, इतना हम टारगेट रखेंगे, तब हम गिरते और पहुंचते दौड़ते फिरते वहां पहुंचेंगे, ठीक है। तो ये कट ऑफ याद रख लेना, दिमाग में सेट कर लो। अब क्वेश्चंस बनाते हो, जब सॉल्व करते हो, पेपर देते हो, तो कोशिश करो कि तुम उसमें इतना स्कोर कर पाओ। अच्छा, ये इसलिए जरूरी है। अब देखो एक और सजेशन मैं तुम्हें देना चाहूंगा यहाँ पे कि जो जब भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करो कोशिश करो कम से कम निगेटिव लो, क्योंकि मैंने ये देखा है पिछले बहुत टाइम से preparation करवा रहा हूं, मैंने ये देखा है कि स्टूडेंट्स स्कोर अच्छा कर लेते हैं, लेकिन जो उनका निगेटिव मार्क्स होता है ना, जो गलत करते हैं, वो उनको ले डूबता है। अच्छा खासा स्टूडेंट ने 170 180 मार्क्स स्कोर करा, पता चल रहा है कि यहाँ 10 क्वेश्चन 15-20 क्वेश्चन वो गलत करके आ रहे हैं, तो वो मार्क्स तो जा ही रहा है, प्लस निगेटिव में 10-15 गिरा ले जा रहा है उनको, तो वो मुफ्त के मार्क्स क्यों दे रहे हो यार। तो निगेटिव अटेम्प्ट को कितना हो सके कम करने की कोशिश करो, जिसमें तुम ये श्योर हो कि हाँ मैं 90% इसमें श्योर हूं, इतना तो ये तो मेरा आ, से, मैं जो कर रहा हूं वो सही ही होने वाला है, ठीक है, उसको अटेम्प्ट, उसकी अटेम्प्ट लेने की कोशिश करो, तब ज्यादा वो बेहतर होगा। सो, आज की यही कहानी थी, छोटी सी वीडियो थी। और जो भी बच्चे इस साल CUET PG दे रहे हैं उनके लिए एक बेहतरीन कोर्स लॉन्च किया गया है, CUET PG M.Com course. Course के ये सारे फीचर्स हैं, आप चाहो तो ExamTym APP डाउनलोड कर लो, प्ले स्टोर में अवेलेबल है, और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, जहां से फ्री मटेरियल तो डाउनलोड कर ही सकते हो, साथ ही साथ पेड क्लासेस भी अवेलेबल है, जो जिसे कि ज्वाइन करके अपने preparation को नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकते हो, और एक सीट, एक सीट खुद की सीट तो इंश्योर कर सकते हो। तो फीचर्स तुम यहाँ पे देख पा रहे होगे। अगर तुम्हारे कोई डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, तो उसके लिए भी कॉन्टैक्ट मुझे कर सकते हो दिए गए नंबर पे। और कमेंट सेक्शन में तुम अपने फीडबैक्स रखो, साथ ही साथ अगर तुम्हें किसी पर्टिकुलर वीडियोस चाहिए, जैसे किसी ऑन टॉपिक डिमांड अगर तुम्हारा है, तो वो भी मैं फुलफिल करने की कोशिश करूंगा। और जल्दी मैं एक एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूं यूट्यूब पे। तुम बताओ कब से स्टार्ट करना चाहिए, या फिर तुम्हें किसी पर्टिकुलर टॉपिक का वीडियो चाहिए तो वो भी तुम बता सकते हो। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye and take care.